आज हम बात करने वाले हैं अगर आपके फोन में Gmail messages शो नहीं हो रहे हैं आपके inbox में तो इस problem को कैसे ठीक करें आईए जान लेते हैं तो इस problem को ठीक करने के लिए आपको 3-4 steps follow करने हैं तो उसके बाद आपकी problem ठीक हो जाएगी तो सबसे पहले आप अपने फोन में Google Play Store को open करिए open करके उपर search पर click करिए और search करिए Gmail और Gmail search करने पर आपके सामने आएगा यहाँ पर Gmail application तो यहाँ पर आप check करिए अगर Gmail का कोई update आया होगा तो Gmail को यहाँ से update करिए तो हमारे फोन में कोई update नहीं आया है तो back आईंगे और उसके बाद अपने फोन में Gmail आपको open करेंगे open करके उपर left side में 3 line पर click करिए और 3 line पर click करके आपको all inboxes का option मिलेगा इस पर click करिए और यहाँ पर फिर से refresh करेंगे और check करिए हो सकता है आपको आपका Gmail यहाँ फिर message शो होने लग जाएगा यहाँ फिर 3 line पर click करिए नीचे आईए और एक बार spam option पर click करिए तो हो सकता है आपका message आपको spam folder में मिल जाएगा तो यहाँ पर आप आकर एक बार जरूर चेक करिए अब अगर problem ठीक नहीं होगी तो settings को open करेंगे नीचे आईएंगे नीचे आपको app manager का option मिलेगा तो अपने phone में app management या फिर app manager को open करके आपके phone के सारे application आईएंगे और यहाँ पर आकर आपको नीचे scroll करके मिलेगा Gmail जीमेल पर click करिए यहाँ से force stop करके नीचे ok करिए उसके बाद storage पर click करिए उसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पर clear data का option इस पर click करके नीचे clear पर click करिए और अब आप back आ सकते हैं और उसके बाद फिर से back आईए और Gmail आप को open करिए और got it पर नीचे click करिए और यहाँ पर आपका Gmail आप open हो जाएगा अब check करिए हो सकता है आपकी problem ठीक हो जाएगी अगर problem ठीक नहीं होगी तो आप अपने phone में settings को open करके नीचे account and sync option पर click करिए उसके बाद अपने Gmail account को select करके sync now पर click करिए और sync होने में थोड़ा सा time लग सकता है और जब आपका यह sync complete हो जाएगा तो back आईए और उसके बाद आप check कर सकते हैं अब आपका Gmail में message show होने लग जाएंगे तो इस type से अपनी problem को ठीक करें वीडियो पसंदाई वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe जरूर करें